Hello and welcome to my channel. So let's make shami kebab today. So first of all start with keema. ये ढाई सौ ग्राम Keema ले लिया है। अब बिल्कुल बारीक पिसा हुआ है, अगर बारीक पिसा हुआ ना हो तो आप ग्राइंड कर सकते हैं। ये कुछ मसाले हैं, पच्चीस ग्राम अदरक, एक लहसुन, एक प्याज, दो से तीन खड़ी लाल मिर्च, ज़ीरा, बड़ी इलायची, जावित्री, हरी इलायची, लौंग, गोल मिर्च, दालचीनी, तेज़पत्ता और ये दो चम्मच सॉल्ट है। सौ ग्राम चने की दाल है, इसको हमने एक घंटा पानी में भिगा लिया था। अब ये Keema और दाल और ये सारे मसाले को हम कुकर में ऐड करेंगे और इसको अच्छे से बॉईल करेंगे। ये सारे मसाले हमने डाल दिए हैं इसमें और हाफ कप वाटर। कुकर में हम इसको बॉईल करेंगे। एक विसल हाई फ्लेम पे लेंगे और उसके बाद फ्लेम को लो कर देंगे और पंद्रह मिनट के बाद हम चेक करेंगे कि क्या पोजीशन है। हमने गैस ऑफ कर दी है और ये देखिए अच्छे से बॉईल हो गया है। इसको आप चेक कर सकते हैं। देखिए कितने अच्छे से बॉईल हो गया है। अब इसको हम ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड कर लिया है हमने और देखिए बिल्कुल ये बारीक पिसना चाहिए, बीच में मसाले नहीं आना चाहिए, नहीं तो मज़ा नहीं आता है फिर खाने में। एक प्याज ले ली थी मैंने, इसको चॉप कर लिया है। Lemon है, ये हरा धनिया और हरी मिर्च, नींबू और मिर्च का आप अपने हिसाब से, आपको जिस तरह से आपको तीखा और खट्टा पसंद है आप उस तरह से एडजस्ट कर सकते हैं। अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है। सारे जो भी हमने Ingredients कीमे में ऐड करे हैं इसको खूब अच्छे से हमें इस तरह से कर लेना है और छोटे-छोटे बॉल्स बना के इस तरह से इसको हम टैप करेंगे और हमारे कबाब तैयार हैं। ये देखिए, ये गरम तेल कर लिया है, थोड़ा सा Mustard oil, ताकि कबाब में कच्चे तेल की स्मेल ना आए। ये गरम तेल थोड़ा सा हम पैन पे लगा देंगे ताकि कबाब पैन में चिपके ना। ये सारे कबाब इस तरह से फ्राई करेंगे हम, शैलो फ्राई करेंगे। हल्का सा तेल जो लगा दिया था, फिर हम उसको टर्न करके देखेंगे कि बहुत ज़्यादा नीचे से वो लगने ना लगे। सारे कबाब हमने टर्न कर लिए हैं और फिर से ऊपर से थोड़ा सा तेल डालेंगे ताकि इसके जो किनारे हैं वो अच्छे से फ्राई हो जाएं। ये प्रोसेस स्लो फ्लेम पे ही करना है। अब इसको टर्न कर लेंगे। देखिए कितना प्यारा कलर आ रहा है इसका।
सारे कबाब को टर्न कर लिया है। अब फिर से हम थोड़ा थोड़ा स्पून से डालेंगे तेल और फिर से हमें एक दो मिनट के बाद टर्न करके देखना होगा कि हमारे कबाब की क्या पोजीशन है। तो देखिए कितना प्यारा कलर आ रहा है इसका। कबाब देखिए। So crispy crispy kebab is ready now. आप लोग भी बनाइए, ट्राई कीजिए एंड कमेंट करके मुझे बताइए कि कैसे बने हैं। शेयर कीजिए अपने views and please subscribe and share my channel. Next video में फिर मिलते हैं। Thank you for watching this video. Thank you so much.